Kangana Ranaut को आप जानते हैं कि है?
क्या आप वही अभिनेत्री का बात कर रहे हैं जो मतलब अश्लील वीडियो बनाती थी, जो अश्लील कपड़ा पहन के देश के जनता को, देश के युवाओं को, देश के लड़कियों को गुमराह करने का काम करती थी? क्या आप वही अंगना कंगना ढंगना का बात कर रहे हैं? भाजपा का मतलब बलात्कारी जानलेवा पार्टी, बीजेपी, बी से बलात्कारी, जे से जानलेवा, पी से पार्टी है। आप किस भाजपा की बात कर रहे हैं?
Kangana Ranaut ने कहा है कि सौ रुपए में महिलाएं प्रोटेस्ट में आती थी, वहां पे लाशें लटकी रहती थी।
अरे पत्रकार महोदय, ये ये खुद पहले बिकती थी, ये लोग खुद इनको खरीदा जाता था ऐसे लोगों को। ये खुद मुंबई जैसे शहरों में इनको हीरो सब बुलाते थे, पैसे पे खरीदते थे नाच ड्रामा करने के लिए। ये नचनिया गजनिया बजनिया है, ये लोग टिकेंगे नहीं। अंग्रेज नहीं रुका, अंग्रेज के दलाल रुकेगा। ये अंगना कंगना ढंगना हम नहीं सुनना चाहते हैं पत्रकार महोदय।
उल्टा पुल्टा बयान दिया। कंगना की एक बार पिटाई हो गई थी एयरपोर्ट, क्या उसका आप समर्थन करते हैं? जो कुलविंदर कौर ने एक थप्पड़ लगा।
देखिए,
जिस समय देश में किसान आंदोलन हो रहा था उस समय जो है कि हिमाचल की मंडी से वर्तमान सांसद Kangana Ranaut ने एक बयान दिया था कि उस सभा में जो है कि सौ सौ रुपये में महिलाओं को बुलाया जाता और वही जो है कि वहाँ पे प्रोटेस्ट करती हैं। उसके बाद से जो है कि उसको जो है कि कुलविंदर कौर ने एक थप्पड़ मारा। लेकिन अभी कुछ दिनों पहले भी एक बयान दिया था कि उस सभा में जो है कि लाशें लटकी रहती थी, उस सभा में जो है कि महिलाओं के साथ लड़कियों के साथ रेप किया जाता था, उस सभा में जो है कि दूसरे देश की गतिविधियों में शामिल जो है कि लोग जैसे चाइना और पाकिस्तान के लोग उसमें शामिल होते थे, तमाम ऐसे जो है कि बयान दी थी, जिसको लेकर के बीजेपी ने एक पत्र जारी किया कि जो है कि Kangana Ranaut को ऐसे टिप्पणियों से बचना चाहिए। आखिर इतना सब कुछ बयान के बारे में उनको कैसे पता कि आखिर सब देश में क्या-क्या हो रहा है और क्या किसान आंदोलन गलत है? इसी सब मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ कांग्रेस के युवा प्रवक्ता अजमेर करीम जी हमारे साथ है, बातें करेंगे। अजमेर जी कैसे हैं?
सबसे पहले आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से जितने भी दर्शक हैं उनको मेरा नमस्कार। मैं सकुशल हूं और आप लोग उम्मीद करते हैं कि आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से जितने भी दर्शक हैं वो भी ठीक होंगे और आप लोग भी।
देश में क्या सब कुछ अभी ठीक चल रहा है?
आपको लग रहा है कि ठीक हो रहा है?
तीसरी बार बीजेपी की सरकार आ गई, ठीक नहीं चल रहा तो गलत कैसे कह देंगे?
फिर वही तीसरी बार तीसरी बार कर रहे हैं। अरे घमंड इनका चकनाचूर हो गया, इसका अहंकार टूट गया। 400 का पार का नारा दे रहे थे सब के सब, इसका इस बार देश की जनता नकार दिया गया। देश की जनता के द्वारा लोकतंत्र के माध्यम से देश की जनता ने इसको पछाड़ दिया, इनको भगा दिया, अंग्रेज की तरह भगा दिए। तो फिर आप लोग कैसे मीडिया वाले लोग करें कि तीसरी बार तीसरी बार ये लोग आ गए। बैसाखी पर सरकार चल रहा है, नीतीश जी और नायडू जी के बल पे सरकार चल रहा है। यह सरकार इसका दोनों दो चक्का इसका कम कब पंचर हो जाएगा, कब स्लिप कर जाएगा, कहना भी मुश्किल है। और इन्होंने जो पिछले दस वर्षों में जिस तरीके से देश की जनता को लूटने, घसीटने और अपमान करने का काम किया है, वो देश के लिए शर्मनाक है। और युवा विरोधी इन्होंने काम करने का काम किया है। और आ, आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से मैं कह देता हूं कि यह सरकार जिन्होंने 10 वर्षों में हम जैसे लाखों करोड़ों युवाओं को घसीटने और लूटने और जगाने का काम किया, नौकरी के नाम पे लाठियां बरसाई है, तो यह जनता आगे ऐसे लोगों को न तो सत्ता में रखेगी न तो सरकार में रखेगी, इनको सत्ता से बेदखल करेंगे और ऐसे लोगों को सत्ता से भगाने का काम करेंगे। और ये लोग बैसाखी पर चल रहे हैं, लेकिन यह बैसाखी इनका न रुकने वाला है न टिकने वाला है। और हम लोग भी अब बहुत जल्द आदरणीय नीतीश कुमार जी भी ऐसे लोगों को भगाने का काम करेंगे, क्योंकि इन्होंने भी बिहार के लोगों के साथ ठगने का काम किया है।
अच्छा, Kangana Ranaut को आप जानते हैं?
आप किस Kangana Ranaut का बात कर,
वही अभिनेत्री थी जो अब जो है कि नेता बन चुकी है।
क्या आप वही अभिनेत्री का बात कर रहे हैं जो मतलब अश्लील वीडियो बनाती थी, जो अश्लील कपड़ा पहन के देश के जनता को, देश के युवाओं को, देश के लड़कियों को गुमराह करने का काम करती थी? क्या आप वही अंगना कंगना ढंगना का बात कर रहे हैं जिन्होंने देश की बेटी, देश के किसानों, देश के युवाओं, देश के सम्मानित नौजवानों का अपमान किया? क्या आप वही भाजपा के, देखिए आजपा भाजपा घाजपा हम नहीं समझते हैं, आप वही अंगना कंगना का बात कर रहे हैं जिन्होंने इस देश के सम्मानित आधी आबादी महिलाओं को अपमान करने के बाद और इस देश के अन्नदाता किसान को भी अपमान करने के काम किया। ऐसे लोगों को शर्म आनी चाहिए और ऐसे लोगों को सत्ता से बेदखल करना चाहिए और ऐसे लोगों को संसद की कुर्सी छीन लेनी चाहिए। और भाजपा, आप किस भाजपा की बात करते हैं भाई? भाजपा का मतलब बलात्कारी जानलेवा पार्टी, बीजेपी, बी से बलात्कारी, जे से जानलेवा, पी से पार्टी है। आप किस भाजपा की बात करें? वही भाजपा जिन्होंने पिछले 10 वर्षों में इस देश को लूटने का काम किया, वही भाजपा जिन्होंने इस देश के गंगा जमुनी तहजीब को तार तार करने का काम किया, वही भाजपा जिन्होंने इस देश के प्रेम एकता भाईचारा को तोड़ने का काम किया। आप वही भाजपा का बराबर मीडिया में और टीवी न्यूज चैनल पे भाजपा भाजपा करते हैं।
लेकिन लेकिन Kangana Ranaut ने कहा है कि सौ रुपए में महिलाएं प्रोटेस्ट में आती थी, वहां पे लाशें लटकी रहती थी।
अरे पत्रकार महोदय, ये ये खुद पहले बिकती थी, ये लोग खुद इनको खरीदा जाता था ऐसे लोगों को। ये खुद मुंबई जैसे शहरों में इनको हीरो सब बुलाते थे, पैसे पे खरीदते थे नाच ड्रामा करने के लिए। ये नचनिया गजनिया बजनिया है। ऐसे लोगों का हम लोग तर्क नहीं करते हैं, ऐसे लोगों का हम लोग राजनीतिक नेता नहीं मानते हैं, अभिनेत्री नहीं मानते। नेता का मतलब होता है कि जनता के साय में उनके काम को करना और उनके समस्याओं को समाधान करना, और एक जनप्रतिनिधि का मतलब होता है कि जनता के द्वारा चुने हुए काम को और उनको धरातल पर उतारना और केंद्र सरकार और वहाँ के राज्य सरकार के विकास को धरातल पर उतारकर वहाँ के जनता और वहाँ के उनके संसदीय क्षेत्र सहित उनके राज्यों में जो भी जनता है उनको विकास करना। क्या ये किसी भी महिला सांसद या किसी भी नेत्री का ये इस तरह का बयानबाजी सही लग सकता है आपको?
वो उसीलिए तो पिटाई हुआ था ना उनका।
यह शर्मनाक है, यह निंदनीय है, यह शर्मनाक है। ऐसे हम इनका जितना भी निंदा करते हैं ये शब्दों में बयान नहीं कर सकते हैं। ये लोग सिर्फ 10 वर्षों में देश के लोगों को, देश के युवाओं को, देश के महिलाओं को, देश के जवानों को और देश के मुसलमानों को अपमान करने का काम किया है। तो ऐसे लोगों को भी इस आने वाले समय में भी सरकार अगर नहीं हटाई तो देश की जनता और वहाँ के उनके संसदीय दल के नेता वहाँ से हटा देंगे और वहाँ की जनता इनको हटाने का काम करेंगे।
यह वही कंगना है ना जो बोली थी कि 2014 में देश आजाद हुआ है।
आप अरे कंगना को स्मृति ईरानी जैसे महिलाओं से सबक लेनी चाहिए कि जिस स्मृति ईरानी जी 2014 में 14 से पहले इस देश के सम्मानित प्रधानमंत्री आदरणीय डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को चूड़ियां भेजा करती थी, माथे पे गैस सिलेंडर लेकर के उनको भे, भेजने का काम करती थी, बेरोजगारी महंगाई का ढकोसला करती थी कि इस देश में यूपीए की सरकार में महंगाई हो गई है, बेरोजगारी हो गई है, उस समय चूड़ियाँ भेजा करती थी, ये नाटक करती थी। तो वहाँ की अमेठी की जनता ने वैसे लोगों को नकारने का काम क्या किया।
लेकिन मंडी के लोगों ने तो जिता दिया ना जी।
मंडी, अरे ये लोग तानाशाह हो गए हैं, ये लोग वहाँ के लोगों को ठगने का काम किया है। पत्रकार महोदय आप लोग तर्क समझिए, वहाँ के जनता को गुमराह करने का काम किया, लेकिन इसका असली सच्चाई है कि ये लोग न अब रुकने वाले हैं न टिकने वाले हैं। और वहाँ के जनता, एक बार तो लोकतंत्र है ना, लोकतंत्र में जनता किसी की बाप की जागीर नहीं होती, सत्ता भी किसी की बाप की जागीर नहीं होती है।
अच्छा,
सत्ता आज है कल चला जाएगा।
कंगना ने बोला है कि हमारा संवैधानिक अधिकार है, हम जो चाहे बयान दे सकते हैं, क्या हमारा अधिकार को कोई छीन लेगा?
संविधान तो देश के सम्मानित महिला और बेटियों का अपमान करना ये अधिकार है? अब किस किताब की बात कर रहे हैं ये लोग? बता बुलाइए, उनके सामने डिबेट करते हैं आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से या उनके भी जो भी दलाल न्यूज़ चैनल के माध्यम है उनके सामने हम अब डिबेट करेंगे और इस देश की सम्मानित महिलाओं और आधी आबादी के समर्थन में हम लोग बात करेंगे, बता देंगे। वो भी एक सम्मानित जनप्रतिनिधि है, चुने हुए हैं, हम भी एक युवा कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं, उनको बता देंगे कि इस देश का इतिहास और इस देश का लोकतंत्र और इस देश का किताब क्या कहता है, उनको सबक सिखा देंगे। ये लोग तो भाग जाएंगे, ये लोग टिकेंगे नहीं। अंग्रेज नहीं रुका, अंग्रेज के दलाल रुकेगा। हम लोग से अंग्रेज को हम लोग भगा दिए तो अंग्रेज का चापलूसी करने वाले, तलवे चाटने वाले लोग हम लोग के पास टिकने वाला है। पत्रकार महोदय,
अच्छा, तो ये Kangana Ranaut मतलब कुछ भी प्रोटेस्ट होगा देश में तो उसमें उल्टा पुल्टा बयान देगी।
फिर भी ये अंगना कंगना ढंगना हम नहीं सुनना चाहते हैं। पत्रकार महोदय, इन्होंने देश की जनता को और वहाँ की जनता को गुमराह करके संसद बनी है, लेकिन इन्होंने वो, वो विकास के जगह विनाश कर रही है और अपमान कर रही है। तो आने वाले समय में लोकतंत्र के माध्यम से ऐसे लोगों को मुंहतोड़ जवाब मिलेगी।
अच्छा, कंगना की एक बार पिटाई हो गई थी एयरपोर्ट, क्या उसका आप समर्थन करते हैं जो कुलविंदर कौर ने एक थप्पड़ लगाया?
देखिए, जो लोग गलती करेगा इस देश में, चाहे वह Kangana Ranaut हो कि स्मृति ईरानी हो कि कोई भी हो, जो लोग गलत करेगा उनके साथ वैसा ही हाल होगा। और हम लोग ये उस सम्मानित बेटी और महिलाओं का हौसले और जज्बे को सैल्यूट करते हैं कि उन्होंने बता दिया कि इस देश का अन्नदाता किसान है और किसान का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान।
जिस एक नौकरी के लिए लोग तरसते हैं वो नौकरी तक उन्होंने कुर्बान कर दिया।
क्या देश की सम्मानित और देश के अन्नदाता जो आपके पेट भरते हैं, जो हमारे पेट भरते हैं, जो पूरा देश को खाना खिलाने का काम करते हैं, जो फसल उगाते हैं, जो हमारे अन्नदाता हैं, उनका अपमान आप बर्दाश्त कर लेंगे एक नौकरी के चलते? क्या आप एक नौकरी के चलते इस देश का अपमान बर्दाश्त करेंगे? क्या आप एक नौकरी के चलते इस देश के सम्मानित किसान का अपमान बर्दाश्त करेंगे? क्या इस नौकरी के खातिर आप देश के सम्मानित जो लोग हम लोग को भरण पोषण करते हैं इसका अपमान बर्दाश्त कर लेंगे? नहीं चलेगा। इनको इससे भी मुंह तोड़ जवाब मिलना चाहिए। आज तो इनको थप्पड़ लगा है, आने वाले समय में ऐसे लोगों को थप्पड़ क्या बहुत कुछ लगेगा। ऐसे लोगों को सीख लेनी चाहिए।
अच्छा, ऐसे उल्टा पुल्टा बयान के बाद भी बीजेपी ने जो है कि केवल एक पत्र निकाला है, बोला है कि उनको इस बयान से उनको कार्रवाई करना चाहिए ना जी।
देखिए, आजपा भाजपा घाजपा का तो हम पत्र का कोई वैल्यू नहीं देते हैं, क्योंकि वो कहते तो कुछ और हैं और करते कुछ और हैं। दिन में कुछ और बोलते हैं, रात में कुछ। भाई कभी वो रात में सपना देख लेते हैं कि हम देश की जनता को के खाते में पंद्रह लाख रुपया देंगे, तो फिर वो सपना भूल जाते हैं। कभी ये रात में सपना देखते हैं कि देश में दो करोड़ युवाओं को प्रत्येक वर्ष नौकरी देंगे, तो नौकरी की जगह इन्होंने लाठियां बरसाने का काम कर, ये सपना भूल जाते हैं। तो देश की जनता को और देश के युवाओं को पकौड़ा तलवाते हैं और अपने बेटा और अपने कार्यकर्ताओं को बीसीसीआई का सचिव बनवाते हैं। ऐसे लोगों को शर्म आनी चाहिए ना। ऐसे प्रधानमंत्री ये नहीं है, ये प्रचार मंत्री है। ये प्रधानमंत्री का काम कम, प्रचार मंत्री का काम ज़्यादा करते हैं।
अच्छा, देश में क्या अभी महिलाएं सुरक्षित हैं? आपके घर की बहू बेटियां, हमारे घर की बहू बेटियां क्या सुरक्षित है अभी बिहार में सब कुछ ठीक है?
आपको लग रहा है बिहार में, बिहार में आप तमाम न्यूज़ चैनल, अखबार, टीवी खबर देखिएगा, प्रत्येक दिन बिहार में लगातार जाति हिंसा और लूट, अपहरण, हत्या और बिहार के सरकार और बिहार के प्रशासनिक सब के सब लोग यहाँ के अधिकारियों को, बिहार के अधिकारी लोग गुंडा अपराध को संरक्षण देते हैं और सरकार से मिल मिलजुल करके ये लोग आपराधिक गरण का घटना करते हैं और बिहार के सम्मानित लोगों को मरवाते हैं। आज देखिए, एक सम्मानित पूर्व मंत्री, पूर्व विधायक, सम्मानित नेता सन ऑफ मल्ला मुकेश जानी सहनी जी के पिताजी के हत्या के साथ हत्याएं होगी। क्या आपको लगता है कि बिहार में सरकार ठीक से चल रहा है।
फिर भी नीतीश कुमार हैं।
फिर अरे और आने वाले समय में बिहार की जनता, बिहार के युवा, बिहार के छात्र, बिहार के किसान, बिहार के महिलाएं ऐसे लोगों को वैसे ही भगाने का काम करेगी जैसे आज़ादी के समय हमने अंग्रेजों को भगाने का काम किया था। पहले लड़े थे गोरों से, अब लड़ेंगे चोरों से।
क्या बात है। चलिए, देश में क्या सब कुछ ठीक चल रहा है कि नहीं, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अजमेर करीमी जी जितना अपना बयान दिए ये सब कुछ अपना निजी बयान था। बाकी देश के मुद्दाओं के बारे में आप लोग का क्या कहना है जरूर बताइएगा, शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।